I am Abhishek Kumar and welcome to my channel. आज के क्लास में हम लोग Computer Fundamental का सीरीज में Lecture 7 का Part-1 हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आज के क्लास का हमारा जो टॉपिक्स है वो फर्स्ट है हमारा Define Output Device. आउटपुट डिवाइस को हम लोग डिफाइन करेंगे आज के क्लास में। सेकेंड हमारा जो टॉपिक है वो है एक्सप्लेन Monitor. थर्ड हमारा क्या है, Projector. Projector के बारे में हम लोग एक्सप्लेन करेंगे। तो सबसे पहले आज हम लोग डिस्कस करते हैं Define Output Device के बारे में कि आउटपुट डिवाइस क्या होता है। तो आउटपुट डिवाइस क्या है, the output device display the result of the processing of raw data that is enter in the computer through the input device. हम लोग क्या करते हैं, हम लोग कंप्यूटर में रे डेटा इनपुट कराते हैं, यानी कि रे डेटा को हम लोग क्या करते हैं, इनपुट करते हैं कीबोर्ड और माउस के द्वारा, ठीक है, या और भी अदर इनपुट डिवाइसेस के द्वारा हम लोग क्या करते हैं, रे डेटा को हम लोग इनपुट कराते हैं, ठीक है। तो हमारा जो रे डेटा होता है तो सीपीयू उसको रे डेटा को एक इन्फॉर्मेशन में क्या करता है, उसको चेंज कर देता है, और चेंज करने के बाद वो आउटपुट डिवाइस को कर, आउटपुट डिवाइस को क्या करता है, वो सेंड करता है। किसके लिए, वो ताकि वो आउटपुट डिवाइस क्या करे, इन्फॉर्मेशन को डिस्प्ले करा सके, रिजल्ट को वो डिस्प्ले करा सके। तो आउटपुट डिवाइस का काम क्या होता है, बेसिकली इन्फॉर्मेशन को, रिजल्ट को क्या कराना, डिस्प्ले कराना। आउटपुट डिवाइस सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी दोनों फॉर्मेट में क्या करता है, इन्फॉर्मेशन को या रिजल्ट को क्या कराता है, वो डिस्प्ले कराता है। तो कह रहा है कि there are a number of output devices that display output in different way such as text, images, hard copies and audio और वीडियो। आउटपुट डिवाइस क्या होता है, आउटपुट डिवाइस जो है वो इन्फॉर्मेशन को डिस्प्ले कराता है किस डिफरेंट डिफरेंट तरीके में, जैसे टेक्स्ट हो गया, टेक्स्ट के फॉर्मेट में डिस्प्ले कराता है, इमेजेस के फॉर्मेट में डिस्प्ले कराता है, ठीक है। ये सब आपका सॉफ्ट कॉपी होता है जो कि आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पे डिस्प्ले होता रहता है। हार्ड कॉपी, हार्ड कॉपी मतलब कि जो भी इंफॉर्मेशन वो एक क्या है, एक पेपर पे इन्फो, पेपर पे क्या होता है, डिस्प्ले होता है, जिसको हम लोग हार्ड कॉपी के नाम से जानते हैं। एंड ऑडियो और वीडियो के फॉर्मेट में भी क्या करता है, वो डिस्प्ले कराता है। Some of the popular output devices are, कुछ आउटपुट डिवाइस के पॉपुलर एग्जांपल हैं, जैसे हमारा है Monitor है, प्रिंटर है, स्पीकर्स है, प्लॉटर है और Projector है। एक्सप्लेन Monitor, Monitor के बारे में अब, अब हम लोग एक्सप्लेन करेंगे। तो Monitor, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि Monitor हमारा क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे कंप्यूटर का, ठीक है। जैसे हमारा सीपीयू होता है उसी तरीक़ा से हमारा Monitor भी क्या है, इन, इन हमारा इंपॉर्टेंट पार्ट है। Monitor एक इलेक्ट्रॉनिक आउटपुट डिवाइस है जो क्या करता है, इंफॉर्मेशन को डिस्प्ले कराता है। Monitor क्या है, Monitor हमारा जो है वो विजुअल डिस्प्ले यूनिट के नाम से हम लोग क्या करते हैं, Monitor को हम लोग जानते हैं।
It is use to display the information in the form of soft copy. Monitor क्या करता है, इंफॉर्मेशन को या रिजल्ट को क्या कराता है, सॉफ्ट कॉपी में डिस्प्ले कराता है। जैसे टेस्ट हो गया, टेस्ट में डिस्प्ले कराता है, वीडियो में डिस्प्ले कराता है, ग्राफिक्स पिक्चर के थ्रू इंफॉर्मेशन को क्या कराता है, डिस्प्ले कराता है, ठीक है। Information generated by a connected computer, जो भी हम कंप्यूटर जो हमारा जो कनेक्टेड होता है, किसके थ्रू कनेक्टेड होता है, ये सब कुछ एक कंप्यूटर वीडियो कार्ड के द्वारा ये सब चीज़ क्या होता है, पॉसिबल होता है। Various types of monitor are monitors are available. तो मॉनिटर्स बहुत प्रकार के होते हैं। पहला हमारा है C R T monitor, second L C D monitor, third है L E D monitor. C R T का फुल फॉर्म होता है कैथोड रे ट्यूब, एल सी डी का होता है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले और एल ई डी का होता है लाइट इमिटिंग डायोड, ठीक है। ये है आपका इमेजेस टाइप्स ऑफ मॉनिटर्स का। जैसा कि हमारा जो फर्स्ट है वो सी आर टी Monitor है, सेकेंड एल सी डी Monitor है और थर्ड क्या है, एल ई डी Monitor है। सी आर टी Monitor पहले के टाइम में हम लोग यूज़ करते थे। सी आर टी Monitor क्या होता था, काफ़ी हैवी होता था, ठीक है। ये इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा कंज्यूम करता था इन दोनों Monitor से, या हमारा जो है एल सी डी Monitor और एल, एल और हमारा एल ई डी Monitor, इन दोनों से ज़्यादा क्या करता था, सी आर टी Monitor जो है इलेक्ट्रिसिटी क्या करता था, कंज्यूम करता था। उसके बाद सी आर टी को बदला गया और आया हमारा क्या, second L C D monitor. L C D monitor better था सी आर टी Monitor से, बट एल सी डी Monitor में प्रॉब्लम ये था कि पिक्चर इसका जो था ये क्लियर नहीं होता, ये पिक्चर जो था ये क्लियर डिस्प्ले नहीं करता था। अगर आप फेस टू फेस यानी कि सामने अगर आप देख रहे हैं, अगर किसी यानी कि अगर आप अपने स्क्रीन को देख रहे हैं, स्ट्रेट आप देख रहे हैं तो वो ठीक है, ठीक है। लेकिन अगर आप लेकिन ठीक है, अगर आप इसको है ना दूर से देख रहे हैं या अगर आप इसको तिरछे से देख रहे हैं तो ये आपका क्या होता था, पिक्चर ये क्लियर ये डिस्प्ले नहीं होता था, ठीक है। इसको बदल के फिर क्या लाया गया, एलईडी Monitor लाया गया। एलईडी Monitor बहुत ही बहुत ही पॉपुलर Monitor हमारा जो है, और एलईडी Monitor जो है ये एलईडी यानी कि लाइट इमिटिंग डायोड ये Monitor और टीवी दोनों में आता है। और अभी के टाइम में हमारा जो है जितने भी स्मार्टफोन्स हैं सारे में एलईडी डिस्प्ले यूज होता है, एलसीडी भी डिस्प्ले होता है। अभी के टाइम में जितने भी स्मार्टफोन्स हैं, टैबलेट है, इन सभी में एलसीडी Monitor और एलईडी Monitor का डिस्प्ले यूज किया जाता है, ठीक है। लेकिन एलसीडी से ज़्यादा बेटर हमारा क्या है, एलईडी Monitor है, क्योंकि एलईडी Monitor में क्या होता है, बहुत सारे बल्ब्स होते हैं, उन सारे बल्ब्स के द्वारा हमारा पिक्चर क्या होता है, एलसीडी के रिगार्डिंग और भी बेटर हमारा क्या होता है, डिस्प्ले करता रहता है।
तो ये था हमारा टोटल Monitor के बारे में। अब हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं एक्सप्लेन Projector के बारे में कि Projector क्या होता है। तो ये भी हमारा क्या है, Projector एक आउट Projector भी हमारा आउटपुट डिवाइस है जो that project an image on to a large surface such as white screen और वॉल। Projector क्या है, एक आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। ये क्या करता है, हमारे इमेज को यानी कि इमेज को क्या करता है, बड़े सरफेस पे ये डिस्प्ले कराता है। यानी कि बड़े सरफेस का मतलब क्या हुआ, जैसे एक वाल हो गया, ठीक है, एक वाल हो गया या कोई वाइट स्क्रीन है, या ये हम लोग बड़े बड़े पर्दे पे बड़े बड़े हमारा ये वाइट बोर्ड होता है, उस पर हम उस पर हम चाहते हैं कि हम जो भी इंफॉर्मेशन जो हमारा जो डिस्प्ले हो रहा है वो किस पे डिस्प्ले कर रहा है, वाइट बोर्ड पे डिस्प्ले कराएँ, बड़े सरफेस पे डिस्प्ले कराएँ, ठीक है, वाल पे डिस्प्ले कराएँ। तो उसके लिए हम Projector का हम लोग यूज करते हैं, क्योंकि हमारा जो Monitor है वो Monitor एक साइज पे डिपेंड रहता है, ठीक है। जैसा साइज रहेगा उसी के अकॉर्डिंग हम Monitor पे हम जो भी कुछ हम डिस्प्ले कराते हैं। लेकिन अगर आपको एक बड़े सेमिनार में, बड़े बड़े सेमिनार में या बड़े बड़े क्लासरूम में अगर आपको इन्फॉर्मेशन को आपको शो कराना है, डिस्प्ले कराना है या कम्युनिकेट करना है सभी को, ठीक है, तो उसके लिए आपको Monitor से बेटर क्या होता है, Projector होता है। क्योंकि Projector क्या करता है, बड़े स्क्रीन पे क्या करता है, ये डिस्प्ले कराता है। It may be use an alternative to a monitor और टेलीविज़न। ये क्या होता है, हमारा Monitor और टेलीविज़न का अल्टरनेटिव होता है। अगर आपके पास Monitor या टेलीविज़न नहीं है और आप अगर आपके पास Projector है तो Projector की मदद से आपका स्क्रीन क्या हो जाएगा, काफ़ी बड़ा हो जाएगा। आप किसी बड़े सरफेस का यूज़ कर सकते हैं, वाइट बोर्ड का यूज़ कर सकते हैं, वॉल, ठीक है, वाइट वॉल का आप यूज़ कर सकते हैं और वहाँ पे आप जो भी पिक्चर है या जो भी वीडियो है उसको क्या कर सकते हैं, उसको डिस्प्ले करा सकते हैं। या कोई इमेजेस है, ठीक है, उस इमेजेस को भी आप क्या कर सकते हैं, लार्ज पीपल यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को क्या कर सकते हैं आप उसको वीडियोस को, इमेजेस को आप दिखा सकते हैं। Today most projector use either an HDMI cable और VGA cable from a computer as their input source. आज के दिनों में जो Projector जो यूज किया जा रहा है वो हर एक चीज़ में हम लोग यूज़ कर रहे हैं। ये उसके लिए HDMI cable हम लोग यूज़ करते हैं और VGA cable हम लोग कंप्यूटर में जो हम लोग यूज़ करते हैं। HDMI और VGA ये दोनों केबल के द्वारा हम लोग Projector का हम लोग क्या करते हैं, उसको कनेक्ट करते हैं, ठीक है। आजकल लैपटॉप है, कंप्यूटर है, इन दोनों में Projector को कनेक्ट करने का क्या है, माध्यम दिया गया है, ठीक है, उसको हम लोग आसानी से उसको हम लोग यूज कर लेते हैं। Below a list of all different way a projector can be use today, ठीक है। तो नीचे इस लिस्ट में जो दिया हुआ है कि Projector का डिफरेंट डिफरेंट तरीका है जो इसको हम लोग क्या कर रहे हैं, Projector को हम लोग यूज़ किया जाता है आज के दिनों में। तो कह रहा है first point, projector a power point presentation at a business meeting. Projector का जो हम लोग बेसिकली यूज़ करते हैं, बड़े बड़े अगर कंपनी में जब हम लोग वर्क करते हैं तो वहाँ पे मीटिंग होता है जो कि अपने, ठीक है, जो भी है ना क्या होता है उसके द्वारा हम लोग अपने कंपनी के बारे में या कोई प्रोजेक्ट के बारे में क्या करते हैं, हम लोग पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के माध्यम से हम लोग क्या करते हैं, लोगों को हम लोग समझाते हैं। तो ये क्या, ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, उसको अंडरस्टैंड कराते हैं। तो अंडरस्टैंड कराने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, एक बड़ा सा स्क्रीन होना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्या कर सकें, हमारे उस इमेजेस को, उस वीडियोस को क्या कर सकें, उसको समझ सकें, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग पावर पॉइंट का हम लोग यूज़ करते हैं मीटिंग करने के लिए। Projector एक computer screen to teach a class in school and colleges. जितने भी स्कूल हैं, जितने भी कॉलेजेस हैं, ठीक है, उन सभी में आजकल क्या होते हैं, ऑनलाइन क्लासेस होते हैं। ऑनलाइन क्लासेस या, या लाइव क्लासेस भी कराए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर आपका जो होता है, जो भी कंप्यूटर के जो पेपर होते हैं या जो भी साइंस के जो टॉपिक्स होते हैं, तो उसको एक्सप्लेन, उसको अंडरस्टैंड कराने के लिए, उसको और भी ज़्यादा विजुअल तरीके से बताने के लिए, ठीक है, Projector का यूज़ किया जाता है ताकि बच्चे क्या करें, आसानी से उसको समझ सकें। थर्ड पॉइंट हमारा क्या है, Projector ए टीवी और computer with a movie playing to a large screen, ठीक है। टीवी का, टीवी या कंप्यूटर पे जो भी पिक्चर या वीडियो जो भी दिख रहा है, ठीक है, हम चाहते हैं कि उसको बड़े स्क्रीन पे डिस्प्ले कराएँ, ठीक है। अगर आपको मूवी दिखाना है और बहुत सारे लोग को क्या करना है, आपको मूवी आपको क्या करना है, दिखाना है। आजकल क्या होते हैं, बहुत सारे कॉलेज में या स्कूल्स में क्या होते हैं, कुछ ऐसे मोटिवेशनल वीडियो या मोटिवेशनल मूवीज़ दिखाए जाते हैं ताकि बच्चे को क्या करें, बच्चे को और भी ज़्यादा अपने लाइफ को चेंजिंग करने में क्या होते हैं, वो मदद करता है। तो, तो उस केस में Projector का यूज़ किया जाता है ताकि, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे क्या कर सकें, उसको देख सकें, ठीक है। तो वहाँ भी हम लोग Projector का क्या करते हैं, हम लोग यूज़ करते हैं। Demo a product, last topic हमारा क्या है, डेमो ए प्रोडक्ट और source at a convention centre. आजकल क्या होते हैं, जो प्रोडक्ट या डेमो, ठीक है, जो भी प्रोडक्ट जो होता है उस प्रोडक्ट के डेमो को दिखाने के लिए, ठीक है, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग Projector का हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। जितने भी कंपनी हैं वो अपने प्रोडक्ट को, को डिस्प्ले कराती हैं, अपने पर वो एडवर्टाइज़ करती है, तो उसके लिए क्या करते हैं, Projector का यूज़ करते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उसको आसानी से क्या किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को उसको समझाया जा सके। तो इसलिए Projector का यहाँ पे यूज किया जाता है। तो ये था हमारा Projector के बारे में इंफॉर्मेशन। I hope आप लोग को समझ में आया होगा।
ये है आपका इमेजेस ऑफ Projector का, ये आपका Projector डिवाइस है और ये आपका क्या है, वाल, वाल है, या आपका वाइट बोर्ड भी ये हो सकता है, ठीक है। अगर आपका वाल, आपका दीवार क्या है, काफ़ी क्लीन है तो आपका पिक्चर वहाँ भी आपका क्या हो जाएगा, डिस्प्ले कराया जा सकता है, ठीक है। वाइट बोर्ड है, वाइट बोर्ड पे भी डिस्प्ले कराया जाता है। Thank you. Please subscribe करिए मेरे चैनल को, ठीक है, Like करिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट करिए सेक्शन, कमेंट सेक्शन में, share करिए मेरे वीडियो को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरे वीडियो को, मेरे च-, मेरे चैनल में लेटेस्ट वीडियो को क्या कर सकें, उसको वीडियो को देख सकें।